परजी तरीके से जमीन की रजिस्ट्री कर रूपे की धोखाधरी करने वाले आरोपि को चामपा पुलिस ने किया गिरफतार, भेजा न्याइक रिमान पर। जान्जगीर की चामपा पुलिस ने फर्जी तरीके से जमीन की रजिस्ट्री कर रुपे की धोखाधरी करने वाले आरोपी को विरफ्तार किया है और उसे न्याईक रिमांद पर भेज दिया है। पुलिस के मुताबिक जवाहर लाल सोनन्त ने थाना में रिपोर्ट दर्च कराया था कि योगेश कुमार देवांगन के द्वारा जगदल्ला चामपा के पास जमीन को तीन लाख रुपे में सौधा किया था और जमीन को अपने नाम से रजिस्ट्री कराकर जमीन का तीन लाख रुपे पीडित जवाहर लाल सोनन्त को नहीं दिया। पुलिस ने जवाहर लाल सोनन्त की रिपोर्ट पर आरोपी योगेश कुमार देवांगन के खिलाफ जुर्म दर्च किया था और जाच में जुटी हुई थी। इधर पुलिस ने फरजी तरीके से जमीन की रजिस्ट् कर रुपे की धोखाधरी करने वाले आरोपी योगेश कुमार देवांगन को गिरफतार किया है और उसे न्याएक रिमांद पर भेज दिया है।